Hello friends! आज की स्टुडियो में हम बात करने वाले हैं कि कि स्परकार से आप चेट GPT की मदद से आप जब जब अपलाई करते हैं तो आप किसी भी कंपनी पाप को मेल सेंड करना होता है तो आप चेट GPT की मदद से किस परकार से अट्रेक्टिव मेल आप राइट करके आप किसी भी कंपनी को सेंड कर सकते हैं। तो यह जो information ही आज की studio में हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप मारे YouTube चैनल पर अगर नए हैं तो आप हमारे YouTube चैनल को सुस्क्राइब कर लें। और bell icon को press color जिससे कि आपको इस तरह की latest studio आपको मिलती रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो यहां पर मैंने chat.gbt का वेबसाइट है इस tool को open कर रहा है। और यहां पर जो search bar है तो यहां पर आपको type करना है write a mail for job apply और आपको पूर्ट करनी है और फिर आपको लिख देना है आपका जो भी experience तो फ्रेशर कोड़ करें और आपको जितने भी experience है और आपको simply क्या करना है फिर एंटर करने के बाद यह आपका जो भी email है उसको write करने लग जाएगा थोड़ा सा time लेगा तो यह मैं इसको थोड़ा सा time लेता हूं फिर अपन इसके उपर discuss करेंगे यह देखिए इसने पूरा mail लिख लिया है तो अब अपन इसके उपर discuss करते हैं कि कितने इसने attractive तरी यह आपके अप सामने बहुत ही शांदार तरीके से application for desktop support position जिस भी position के लिए तरह पर उसने लिख दिया है फिर उसने greeting greeting यहां पर टाइप करेंगे लिया hiring manager यह जो भी आपका manager का नाम है वो यहां पर कर सकते हैं इस तरह के से इसने यह बहुत ही सार जो position हो और आपका जो company का नाम है वो यहां पर पूर कर देंगे और इसको यहां पर फिर पूर चीजे ध्यान रगनी है आप आपने जो भी degree diploma कर रखा है वो यहां पर mention कर देंगे और फिर इसको same as it is एक बड़ चेक कर लें कि आपकी qualification ही या आपकी skill है वो skill से match करती है या नहीं करती है जो भी है आप इस परकार से चेट GPT ने एक attractive mail write किया है तो इस तरह के अगर आप mail को use करते हैं इस तरह के mail के content को आप use करते हैं तो आपको company के तरफ से एक अच्छा response देखने को मिलेगा आपको hire करने के percentage का chance भी जादा रहेगा तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप comment अभ मिलते रहें तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं next video में